pregnancy में तरबूज खाना, प्रेग्नेंसी में महिला तरबूज खा सकती हैं या नहीं, कितनी मात्रा में खाना चाहिए और तरबूज खाने से नौवें महीने में किस तरीके से फ़ायदेमंद होगा आपके लिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो तरबूज में कई न्यूट्रिशन पाए जाते हैं, फाइबर पाए जाते हैं, विटामिन्स पाए जाते हैं। तरबूज प्रेग्नेंट महिला के लिए खासकर नौवें महीने में जब उनके गर्भाशय में पानी की कमी होती है, एमनियोटिक सेक में एमनियोटिक फ्लूइड की कमी होती है, तो उस समय तरबूज खाना काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा आपके लिए। तरबूज के और भी कई फ़ायदे हैं, वीडियो में ज़रूर से ज़रूर देखें और कुछ नुकसान भी हैं जो कि आपको देखना चाहिए, क्योंकि तरबूज खाना ऐसा नहीं है कि एक चीज़ आप बहुत ज़्यादा खा रहे हो तो आपके लिए सिर्फ फ़ायदा ही पहुंचाए, वो नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो चलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा अच्छे से समझने के लिए। तरबूज जब आप खाती हैं तो उसमें तरबूज में काफ़ी मात्रा में पानी पाया जाता है। नौवें महीने में महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत रहती है, साथ ही वो बहुत ज़्यादा थक जाया करती हैं और पानी भी खासकर जब गर्मियों का सीज़न चलता है तो पानी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है शरीर में, लेकिन उस हिसाब से अगर वो पानी नहीं पीती हैं तो आपके लिए नुकसानदायक होगा। तरबूज से मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम आपकी दूर होगी। सुबह उठते ही जब आप बहुत ज़्यादा बीमार महसूस करती हैं तो एक ग्लास अगर आप तरबूज का जूस ले लेती हैं तो आपके लिए पूरा दिन वो एनर्जी बना के रखता है, तो मॉर्निंग सिकनेस दूर होगी। दूसरा ये है हार्ट बर्न, एसिडिटी की अगर आपको ज़्यादातर दिक्कत होती है प्रेग्नेंसी में, मतलब कि सीने में जलन होता है, गले में जलन होता है, एसिडिटी रहता है कुछ भी खा लेने पे, तो तरबूज आपके लिए उस कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि तरबूज का जो तासीर होता है वो काफ़ी ठंडा होता है। इसके लिए अगर आप तरबूज का सेवन करती हैं उन मामलों में तो आपके लिए पूरा पेट जो है ठंडक प्रदान करेगा और ये हार्ट बर्न, एसिडिटी या गले में जलन होना दूर होगा। जैसा कि मैंने बोला कि प्रेग्नेंसी के पूरे प्रेग्नेंसी में तरबूज आपके लिए जब आप खाते हो, मतलब गर्मियों के सीज़न में जब इसकी आ, मौसमी फल है ये, तो गर्मियों के सीज़न में अगर आप खाओगे जिसमें कि ताज़े ताज़े आपको तरबूज मिलेंगे, मैं पूरे सीज़न की बात नहीं कर रही हूँ, गर्मियों के सीज़न के लिए ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है। 90% इसमें पानी पाया जाता है, तो आपको ये हाइड्रेटेड रखेगा। गर्मियों में जो है प्रेग्नेंट लेडी को काफ़ी ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है, तो 90% इसमें पानी पाया जाता है, तो हाइड्रेटेड रख के आपको पूरे दिन एनर्जी प्रदान करता है। बच्चे के दबाव के कारण गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को पैरों में सूजन की काफ़ी ज़्यादा शिकायत होती है। तो क्या होता है कि जब आप तरबूज का सेवन करती हैं, गर्भावस्था के दौरान पैरों में रक्त का प्रभाव काफ़ी हद तक रुक जाता है, इस कारण पैरों के साथ साथ हाथों में भी सूजन आ जाती है। तरबूज जो है इम्यूनिटी बढ़ाता है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा विटामिन पाए जाते हैं, हाइड्रेटेड रखता है, पानी पाया जाता है, विटामिन खनिज काफ़ी अच्छा स्रोत है ये। हार्मोनल चेंज के कारण, इम्बैलेंस के कारण आपके पैरों में, हाथों में काफ़ी ज़्यादा ऐंठन महसूस होती होगी, तो इसमें भी तरबूज इस ऐंठन को कम करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होगा। अगर तरबूज आप काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खा रही हैं और अगर आपको प्रेग्नेंसी के नवे महीने में पानी की कोई कमी नहीं है तो फिर आप अगर ज़्यादा मात्रा में खाती हैं तो हो सकता है कि काफ़ी ज़्यादा पानी जो है में ज़्यादा पानी होना बच्चे के लिए नुकसानदायक ना हो जाए। जिन महिलाओं को पानी की कमी है वो तरबूज खा सकती हैं, लेकिन जिन महिलाओं के गर्भ में काफ़ी ज़्यादा पानी है उन महिलाओं को कम कम मात्रा में सेवन करना चाहिए, इसका ज़्यादा मात्रा में नहीं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएँ। धन्यवाद।